Students, जैसे कि आप ये नेक्स्ट स्टेप है Survey Report का। अब आपने क्या करना है रिज़ल्ट एनालिसिस के बाद, रिज़ल्ट एनालिसिस के बाद अब आप करेंगे रिज़ल्ट डिस्कशंस। रिज़ल्ट डिस्कशंस कैसे करेंगे और इसका करने का तरीका का क्या है और ये आप कहाँ से देख कर कर सकते हैं, यानी कि किसी कॉपी में नहीं लिखा, ये आप लोगों ने खुद सॉल्व करना है, ठीक है। इसमें आप देखेंगे, ये देखिए मेरे पास रिज़ल्ट डिस्कशंस का पेज ओपन है। यहाँ पर आप लोग असाइनमेंट टाइटल पेज के बाद असाइनमेंट शीट पर स्टार्ट करेंगे लिखना रिज़ल्ट डिस्कशंस। रिज़ल्ट डिस्कशंस मतलब कि आपने जब रिज़ल्ट एनालिसिस किया, क्वेश्चंस के जो आंसर्स को काउंट करके उसके बाद उनकी परसेंटेजेस निकाल के येस और नो में, यानी कि फेवरेबल और अनफेवरेबल रिस्पॉन्सेज में भी आप लोगों ने आंसर्स निकाले परसेंटेज में भी। तो उसके बाद अब आप रिज़ल्ट डिस्कशन इस तरह करेंगे कि आप लोगों ने टोटल फिफ्टीन क्वेश्चंस हैं ना, तो आप लोगों ने टोटल फिफ्टीन ही रिज़ल्ट डिस्कशंस की सेंटेंसेस लिखने हैं। एक डेढ़ लाइन या दो लाइनों में आपका ये रिज़ल्ट डिस्कशंस आपने निकालनी है। जैसे कि आप ये सामने देख रहे हैं कि यहाँ पर लिखा है point number one, in the answer of the first questions hundred percent people said that they know about COVID nineteen. ठीक है, यहाँ पे जैसे कि आप देख रहे हैं कि यहाँ पर कैसे लिखा है, आपको समझ आ गई होगी कि क्वेश्चन में जो क्वेश्चन था उसको आपने रिज़ल्ट डिस्कशन के अंदर यूज़ करना है सेम जैसे वो लिखा है, और परसेंटेज वाला आंसर आपने यूज़ करना है। लेकिन यहाँ पर हमने दूसरी परसेंटेज क्यों नहीं निकली, हमने दो परसेंटेजेस निकाली थी, एक फेवर में और एक अनफेवरेबल में। इसलिए नहीं लिखी क्योंकि जो परसेंटेज अगर फेवरेबल में यानी कि अगर येस में परसेंटेजेस ज़्यादा निकल रही हैं नो की निस्बत, तो आप येस वाले परसेंटेज यानी कि येस वाले आंसर को यूज़ करोगे, जो ज़्यादा है उसको यूज़ करोगे, ठीक है। अगर तो किसी क्वेश्चन के आंसर में आ, कोई परसेंटेज नो में ज़्यादा है, यानी कि नो वाले आंसर ज़्यादा है, तो आप वो नो वाला आंसर यूज़ करोगे, ठीक है, येस वाला नहीं। आई होप आपको ये समझ आ गई होगी येस और नो और ज़्यादा का। तो इसी तरह अब आप नेक्स्ट देखो कि इसी तरह आपने सेकंड का भी, सेकंड क्वेश्चन के लिए भी यहाँ पर लिखा कि in the answer of second question hundred people hundred percent people said that pandemic COVID nineteen was challenging, ठीक है। और थर्ड के अंदर भी फिर आपने सेम ऐसे ही लिखना है, in the answer of third question eighty percent people said that they were target of the COVID nineteen. यानी कि students ये बहुत इजी है रिजल्ट डिस्कशंस का स्टेप करना। आप लोगों ने बस इतना करना है कि अपने आगे रिज़ल्ट एनालिसिस का पेज रखना है, ठीक है, जिसके ऊपर आप लोगों ने परसेंटेजेस निकाली हैं वो सामने रख कर फिर उसके बाद आप लोगों ने क्वेश्चन को सामने रखना है ताकि आप वहाँ से क्वेश्चन देख सकें और यहाँ पर लिख सकें, और रिज़ल्ट एनालिसिस में से आप ज़्यादा वाली परसेंटेज को देख सकें और यहाँ पर यूज़ कर सकें, ठीक है। आपने एक क्वेश्चन अपने आप पास रखना है ये वाला स्टेप करते हुए और रिज़ल्ट एनालिसिस का पेज रखना है। उसमें से सिर्फ आपने आ, आपने फिर आप करना इस तरह के बारी बारी आप लिखते जाएंगे। नंबर वन पे लिखोगे in the answer of first question hundred percent, आपने रिजल्ट एनालिसिस से परसेंटेज जो ज़्यादा थी वो हंड्रेड यस में थी, आप लोगों ने आपने वहाँ से हंड्रेड परसेंट को लिया। फिर उसके बाद आपने कहना है पीपल सेड सेड, फिर आपने क्वेश्चन में से पहला क्वेश्चन देखना, क्वेश्चन क्या था, क्वेश्चन था डू क्वेश्चन जो था ना वो था कि do you know about COVID nineteen. तो आपने लोगों ने वो क्वेश्चन को थोड़ा सा चेंज करके आपने यस में उसको बना देना और कहना they know about COVID nineteen, ठीक है। और सेकंड में भी आप लोगों ने ऐसे ही कर दिया कि कुछ in the answer of second question, फिर रिजल्ट एनालिसिस में से आप लोगों ने परसेंटेज ली जो ज़्यादा वाली थी आ, वो थी वो यस में ही आ रही थी, फेवरेबल रिस्पॉन्स में ही आ रही थी। तो पीपल सेड that, फिर आपने वही क्वेश्चन में से सेकंड क्वेश्चन देखा, क्वेश्चन क्या था, क्वेश्चन था was COVID was pandemic COVID nineteen challenging. आप लोगों ने वो वाला क्वेश्चन यहाँ पर लिख देना है, आपने लिखना है कि pandemic COVID nineteen was challenging, ठीक है। और थर्ड में भी आप लोगों ने ऐसे ही करना है, in the answer of third question, फिर परसेंटेज रिजल्ट एनालिसिस से देखी आ, कि कितने आ, कौन सी वाली ज़्यादा है, फेवरेबल ज़्यादा है या फिर अनफेवरेबल ज़्यादा है। फेवर इसमें भी फेवरेबल ही ज़्यादा थी तो आप लोगों ने वही ज़्यादा वाली लिख दी, eighty percent people said that. फिर क्वेश्चन से वही वाला क्वेश्चन देखना है कि क्वेश्चन क्या था, क्वेश्चन था have you ever been the target of COVID nineteen, तो आप लोगों ने यहाँ लिखना है they were target of COVID nineteen, ठीक है। यानी कि एटी परसेंट पीपल ने कहा कि वो कोविड नाइन्टीन के टारगेट है। I hope आपको ये समझ आ गई होगी, बहुत ईजी सा स्टेप है रिजल्ट डिस्कशंस। सिर्फ आपने दो चीज़ें आगे रखनी है, क्वेश्चन आगे रखना है और रिजल्ट एनालिसिस आगे रखना है, और आप लोगों ने बस उनका आगे बताते जाना है कि किस आ, कितने लोगों ने आ, क्या कहा, ठीक है। तो ये बिल्कुल भी मुश्किल नहीं है, आपने फिफ्टीन क्वेश्चंस के फिफ्टीन ही यहाँ पर पॉइंट लिखने हैं, ठीक है। तो ये जैसा स्टेप स्टेप था कंप्लीट हो गया। अब आगे हम देखेंगे नेक्स्ट स्टेप।
तो students आप जो नेक्स्ट रिज़ल्ट डिस्कशंस के बाद जो आपने करना है वो है आपने रिज़ल्ट प्रिपेयर करना है। रिज़ल्ट कैसे करना है, रिज़ल्ट बनाना है इसका, उसके लिए आपने सिंपल ये करना है, असाइनमेंट शीट्स पर आप रिज़ल्ट लिखें और आपने रिज़ल्ट के अंदर जो लिखना है वो लिखना है आपने टोटल क्वेश्चंस हैं फिफ्टीन, उनके लिए ये लिखना है, जैसे कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। टोटल पीपल बताने हैं थर्टी जिन्होंने जिनसे आपने अपने क्वेश्चनेयर फिल करवाए, ठीक है। थर्टी ही को क्वेश्चनेयर की कॉपीज़ भी आपने थर्टी ही करवानी है, ठीक है। उसके बाद नंबर ऑफ फेवरेबल रिस्पॉन्स लिखना है, यानी कि अब आपने यहाँ पर लिखना है कि आपने जो रिज़ल्ट डिस्कशन से पहले रिज़ल्ट एनालिसिस के अंदर रिज़ल्ट एनालिसिस के अंदर जो आपने आ, क्या कहते हैं उनकी सबका टोटल निकाला था, इसी तरह आपने अब उन टोटल फिफ्टीन के जो टोटल आंसर थे ना उन सबको प्लस करके यहाँ पर आपने नंबर ऑफ फेवरेबल आंसर्स में लिख देना है, ठीक है। इसी तरह आपने नंबर ऑफ अनफेवरेबल रिस्पॉन्सेज में भी आपने यही करना है, जो रिज़ल्ट एनालिसिस वाले स्टेप में आप लोगों ने जो लिखे हैं क्वेश्चन वाइज उन सबको फिफ्टीन के जो फिफ्टीन क्वेश्चन के जो आंसर्स हैं अनफेवरेबल वाली लाइन में उन सबको आपने प्लस करके यहाँ पर लिख देना है। और परसेंटेज वाले भी इसी तरह करने हैं, उन सबको प्लस करके और फिर यहाँ पर लिख देना है इसी तरह और आ, करके, ठीक है। तो रिज़ल्ट वाला पार्ट हो गया, बहुत सिंपल सा था। उसके बाद है लिमिटेशंस। लिमिटेशंस क्या है Survey Report के अंदर? लिमिटेशंस में आप लोगों ने बताना है कि आपकी Survey Report की क्या हदूद थी, यानी कि आप Survey Report आप जैसे कि हम यहाँ रीड कर लेते हैं, अगर आप लिमिटेशंस आपको समझ आ जाएगी मतलब क्या है। लिमिटेशंस में आप लोगों ने लिखना है, टू पॉइंट्स हमने सिंपल से लिखे हैं। We had very few people solve the question questionnaire. If we had more people solve the questionnaire और result could be could have been better. यानी कि आप लोगों ने लिमिटेशन में बताना है कि आ, हमने क्वेश्चनेयर बहुत ही कम लोगों से फिल करवाया, इसलिए अगर हमने ज़्यादा लोगों से फिल करवाया होता तो हमारा रिज़ल्ट अच्छा ज़्यादा अच्छा आ सकता था। और दूसरे पॉइंट में आपने बताना है questionnaires were solved by people who belongs to different fields. और आपने दूसरा बताया कि आप लोगों ने क्वेश्चनेयर कैसे लोगों से फिल करवाया। आपने बताया कि क्वेश्चनेयर हमने ऐसे लोगों से फिल करवाया जो मुख्तलिफ शोबा जात से यानी कि मुख्तलिफ फील्ड से ताल्लुक़ रखते थे, ठीक है। आपने सिंपल अपनी लिमिटेशन में सिंपली तौर पर दो लाइनें बतानी है कि एक आपका क्वेश्चनेयर।
आप लोगों ने बहुत कम लोगों से फिल करवाया, जिस वजह से रिज़ल्ट अच्छा, रिज़ल्ट बस ठीक था, नहीं तो इससे ज़्यादा अच्छा हो सकता था। और दूसरे पॉइंट में आपने बताना है कि और क्वेश्चन आपने ऐसे लोगों से फिल करवाया जो मुख्तलिफ़ मुख्तलिफ़ शोबा जात से ताल्लुक़ रखते थे, ठीक है। ये सिंपल सी लिमिटेशन आप यहाँ से भी कॉपी कर सकते हैं, आप से ऐसे भी लिख सकते हैं सेम जैसे मैंने लिखी है। अब उसके बाद आपने नेक्स्ट Survey Report के अंदर जो पेज रेडी करना है वो है सजेशंस का। सजेशंस के अंदर आप लोगों ने क्या लिखनी है, सजेशंस का जो काम है ना आपने तब करना है, करवाना है जब आप क्वेश्चनेयर किस लोगों लोगों को देंगे बारी बारी एक एक करके, और उस जिस बंदे से आपने क्वेश्चनेयर फिल करवाना ना उसको आपने कहना है कि इस सर्वे के रिलेटेड, इस क्वेश्चनेयर के रिलेटेड आप कोई अगर एडवाइस देना चाहें, जो रिसर्च हम कर रहे हैं उसके वो एडवाइस आप हमें बताएं। तो आप लोगों ने उस क्वेश्चनेयर के पीछे ना पेंसिल से उसको कहना है कि आप एडवाइस बताएं। जैसे आपका अगर टॉपिक है कोविड नाइन्टीन और सोशो इकोनॉमिक प्रॉब्लम, तो आपने कहना है कोविड नाइन्टीन का जो इम्पैक्ट हमारी पाकिस्तान की सोशो इकोनॉमिक पर जो हुआ है उसके बारे में आप क्या कहना चाहेंगे और क्या क्या राय देना चाहेंगे, वो गाइडेंस वगैरह, तो आप वो इस क्वेश्चनर के पीछे लिख दें। तो लोग ऐसे भी हो सकता है, लोग कह दें, लोग कह सकते हैं COVID nineteen is very serious disease, people should be careful from it, ठीक है। यानी कि कोई एडवाइस देगा कि ये जब सीरियस लेना चाहिए इसको, कोई कह सकता है कि public should be aware of COVID nineteen, ठीक है। और कोई कह सकता है government Pakistan should make, government of Pakistan should make smart plan so that country could not fall into the socio economic problems, ठीक है। इस तरह की एडवाइसेज हैं ये जिनसे आप क्वेश्चन फिल करवाएंगे ना, ये वो, वो लोग आपको लिख के देंगे। तो जब वो लिख के देंगे पीछे पेंसिल से, आप लोगों ने फिर उसको नीट अपने पास कलेक्ट कर लेना, नीट जगह पर, जैसे यहाँ पर Survey Report के अंदर, ठीक है। उनकी एडवाइसेज आपने, ये सजेशंस, उनकी राय आप लोगों ने यहाँ पर कलेक्ट कर लेनी है। वो जैसे भी लिख के दे आपने, ये उनको कुछ नहीं कहना, वो उनकी सजेशंस है, ठीक है। आपने बस ये कलेक्ट कर लेनी है और यहाँ पर Survey Report के अंदर कलेक्ट कर लेनी है, ठीक है। इसके अंदर आपको I hope समझ आ गई होगी कि सजेशंस क्या है, ये लोगों को क्वेश्चन फिल करने वाले लोगों की एडवाइसेज हैं। और नेक्स्ट स्टेप है रेफरेंसेस। रेफरेंसेस क्या है? रेफरेंसेस students वो होते हैं जैसे आपने आपने जहाँ से भी अपने क्वेश्चन ये पूरी Survey Report की रिसर्च की है, जहाँ से इंफॉर्मेशन कलेक्ट की है, वहाँ के लिंक्स और उन, उसके रेफरेंसेस आपने देने हैं। आपने इस, यानी कि उसके अंदर बताना है कि आपने किस, अगर किसी वेबसाइट, मैगजीन या न्यूज़पेपर या किसी जगह से या बुक के अंदर से आप लोगों ने अगर इंफॉर्मेशन इकट्ठी करके लिखी है, अपने अपनी Survey Report के टॉपिक इकट्ठा किया है, तो आपने वहाँ उसके रेफरेंसेस आप लोगों ने यहाँ पर देने हैं। वैसे तो Survey Report के अंदर रेफरेंसेस देने का तरीका होता है ए पी ए स्टाइल में, ठीक है। ए पी ए स्टाइल के लिए आप यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं ए पी ए स्टाइल से आपने रेफरेंस कैसे देना है। लेकिन जिस तरह यहाँ पे भी लिखा है आप सेम टू सेम ये वाला स्टाइल भी कॉपी कर सकते हैं कि आपने वेबसाइट का नाम लिखा, जैसे यहाँ पे लिखा है फाइनेंस डिवीजन्स, फिर उसके बाद आपने वेबसाइट का नाम लिखा, वेबसाइट के बाद नाम के बाद आपने लिखा कि वहाँ उस वेबसाइट में से आप लोगों ने कौन सा टॉपिक कॉपी किया, ठीक है। आ, उसके अंदर यहाँ पे आपने Survey Report में इम्पैक्ट ऑफ कोविड नाइन्टीन के अंदर इस वेबसाइट से आपने आ, लिया टॉपिक, ठीक है। तो उसके बाद उस वेबसाइट का लिंक आप लोगों ने यहाँ पर लिख देना है, सिंपल, ठीक है। इसी तरह नीचे जो लिंक है, नीचे जो रेफरेंस दिया गया है वो उसके अंदर ऑथर का नाम लिखा हुआ है और ए पी ए स्टाइल में ऑथर का नाम आप लोगों ने हमेशा इस तरह यूज़ करना है कि जो ऑथर का फर्स्ट नेम होगा राइटर का, उसको आपने ने उसके फर्स्ट नेम को आप लोगों ने सेकंड पे लिखना है और जो लास्ट नेम होगा ना उसको आपने स्टार्ट पे लिखना है। लास्ट नेम को शुरू में लिखकर जो फर्स्ट वाला नेम था उसको सिर्फ एक ही लेटर में, जैसे यहाँ पर जे लिखा है, हॉपकिंस जे लिखा है, हॉपकिंस उसका लास्ट नेम है और जे से उसका फर्स्ट नेम था, तो आप लोगों ने फर्स्ट नेम को फर्स्ट लेटर यूज़ करना है सेकंड पर, जिस तरह यहाँ पर लिखा है, और लास्ट नेम को शुरू में लिख देना है जिस तरह यहाँ पर लिखा है, ठीक है। और कब की उसकी स्टेटमेंट वहाँ पर ईयर भी लिखा होगा, तो आप लोगों ने वेबसाइट के ऊपर ढूंढना है, आगे ऊपर नीचे या कहीं पे भी लिखा होगा कि ये कब की न्यूज़ है, ठीक है। यहाँ पे आगे ब्रैकेट में आप लोगों ने स्पेस पहले फर्स्ट नेम लिखा हॉपकिंस, फिर कॉमा डाला, फिर जे विदाउट स्पेस है ये, फिर जे के बाद फुल स्टॉप, फिर विदाउट स्पेस थोड़ा एक स्पेस दे के फिर ब्रैकेट्स के अंदर ईयर लिखा, फिर उसके बाद फुल स्टॉप, फिर थोड़ा स्पेस देकर फिर आपने जो आपने जो उस वेबसाइट का टॉपिक था वो था हेल्थ, उसके आगे इसका मुझे नाम नहीं आता, ये जो डबल डॉट डालकर फिर आप लोगों ने क्या चीज़ वहाँ से कौन सी वाला टॉपिक आप लोगों ने लिया, वहाँ पर व्हाट इज़ कोरोना वायरस का जो टॉपिक था आप लोगों ने उस वेबसाइट से इंफॉर्मेशन ली, ठीक है। ये आगे उस टॉपिक का नाम और उसके बाद लास्ट में आप लोगों ने लिंक पूरा लिख देना है, ठीक है। अगर आप वर्ड पर अपनी Survey Report बनाना है तो आप वहाँ से कॉपी पेस्ट कर लें, ठीक है, लिंक की, नहीं तो फिर आप इस तरह लिंक लिखेंगे, ठीक है। तो ये ए पी ए स्टाइल से रेफरेंस देने का तरीका है। अगर आप Survey Report में ए पी ए स्टाइल से इसी स्टाइल से लिंक लिखोगे, रेफरेंस दोगे तो बहुत ज़्यादा अच्छा होगा, ठीक है, अच्छा इफेक्ट पड़ता है। रेफरेंसेस में आप लोगों ने सिर्फ लिंक्स वगैरह, मैगज़ीन वगैरह उस का इंफॉर्मेशन लिखनी है कि आप लोगों ने अपनी Survey Report की इंफॉर्मेशन कहाँ से इकट्ठी की, ठीक है। ये भी समझ आ गई। रेफरेंसेस आप लोगों ने बना लिया, एक ही पेज का काम था। अपेंडिक्स, अपेंडिक्स में क्या है, अपेंडिक्स में students आ जाता है आप लोगों ने जो आ, क्या कहते हैं क्वेश्चन है इसकी, एक क्वेश्चन आपने बनाया वर्ड पे, उसके बाद क्वेश्चन बनाने के बाद आप लोगों ने जब उसकी प्रिंट, उसको प्रिंट करवाया, ठीक है, प्रिंट करवाने के बाद उस क्वेश्चन की अलग से थर्टी और कॉपीज़ आप लोगों ने करवानी है, ठीक है। तो टोटल कितने हो गए, थर्टी वन। जो जो वन क्वेश्चन है वो आप लोगों ने Survey Report के अंदर जहाँ क्वेश्चन का आ, आ, कहा होता है, क्वेश्चन जहाँ पर लगाना है, जैसे कि मैंने आपको ये Survey Report बारी बारी पूरी दिखाई है ना कि कौन किसके बाद क्या स्टेप आएगा, क्या स्टेप कैसे कैसे लिखनी है। इसी तरह जहाँ पे क्वेश्चन का टाइटल पेज, उसके आगे एक क्वेश्चन विदाउट फील्ड, यानी कि फील्ड नहीं करना, वहाँ पर वो लगाना है। उसके बाद जो थर्टी कॉपीज़ है ना वो वाली लोगों से आपने बारी बारी फिल करवानी है। लोगों से फिल करवा के वो फील्ड कॉपीज़ अपेंडिक्स के टाइटल पेज के बाद आप लोगों ने वो फील्ड क्वेश्चन रखने हैं, ठीक है। अच्छा students, आपने क्वेश्चन रखने से पहले ध्यान ये रखना है कि जैसे कि आप लोगों ने रिज़ल्ट डिस्कस रिज़ल्ट डिस्कशन के अंदर नहीं, रिज़ल्ट एनालिसिस के अंदर जिस तरह क्वेश्चन के आंसर लिखे हैं ना, उसी तरह बारी बारी, जैसे पहले किससे आप लोगों ने फिल करवाया वो फर्स्ट पे रखना, सेकंड पे, बारी बारी ऐसे, यानी कि आप लोगों ने अपने क्वेश्चन को ऑर्गेनाइज करके रखना है। फिर उसके बाद अपेंडिक्स के बैक पर, अपेंडिक्स के टाइटल के बाद आप लोगों ने उन थर्टी क्वेश्चन को रख कर फिर अपनी कॉपी को बाइंड करवा लें। इस तरह आपका पूरे Survey Report Survey Report complete हो जाएगी अच्छे से, ठीक है। इस Survey Report का सारे जो तरीके थे ये आज इस lecture के अंदर कंप्लीट है, ठीक है। इसके अंदर मैंने I hope कि सारी कंफ्यूजन आपकी दूर कर दी है और आप लोगों को समझ भी आ गई होगी। और ये जिस तरह के सारे स्टेप्स मैंने बताया ना, ये मैंने स्टेप बाय स्टेप बताया है कि आपने लोगों ने पहले कौन सा पेज रेडी करना है, फिर उसके बाद कौन सा पेज आएगा, फिर कौन सा आएगा और कहाँ कहाँ से करने हैं, ये सब मैंने बताया हुआ है, ठीक है। आप लोग ये सारे स्टेप्स देखें, ये बहुत ईजी होती है Survey Report बनाना, कोई मुश्किल काम नहीं है। और Survey Report जो अक्सर होती है ना, आ, उसको आ, वो एक रिसर्च होती है, आप लोगों की अपनी रिसर्च होती है और कोई मुश्किल बात नहीं है। आप लोगों ने इसे एक सिर्फ टॉपिक लेना है जो साइकोलॉजिकली तौर पर यूज़ हो सकता है, ठीक है। यानी कि कि जैसे ड्रग एडिक्शन यूथ में और उसका ट्रीटमेंट, जैसे कोविड नाइन्टीन और आ, हुआ उससे होने वाले प्रॉब्लम्स और उसका ट्रीटमेंट, ठीक है। Survey Report का जो टॉपिक होना चाहिए ना, उसका आपका जो टॉपिक होना चाहिए वो होना चाहिए ऐसा कि जिसका ट्रीटमेंट भी पॉसिबल हो, ठीक है। तो आप लोगों ने Survey Report के टॉपिक्स के नाम भी हमेशा ऐसे ही लिखने बनाने, टॉपिक्स भी ऐसे, टाइटल भी ऐसे ही बनाना होता है जिसमें आप ट्रीटमेंट भी आप यूज़ करें, जैसे कि drug increasing of drug addiction in youth and its treatment, ठीक है। तो ताकि ऐसा प्रॉब्लम जिसका ट्रीटमेंट भी पॉसिबल हो। और टॉपिक का, टॉपिक के बारे में बात होगी कि Survey Report का टॉपिक कैसा होना चाहिए। उसके बाद Survey Report की रिसर्च बहुत इजी है, वो आप गूगल पर जो आपने नाम लिखा है, अगर students ये आखिरी एक लास्ट टिप मैं देती हूँ आपको कि ना, अगर आपको टॉपिक का नाम समझ नहीं आ रही, आप खुद लिख रहे हो, तो आप लोग ना, यानी कि अगर कोई आइडिया आया आपको कि आपको ये नाम रखना चाहिए, सबसे पहले आप वो वाला टाइटल गूगल पर लिख के सर्च करें, ठीक है। अगर उससे रिलेटेड इन्फॉर्मेशन निकलती है काफ़ी ज़्यादा और आपको समझ आ रही है कि ये कैसी है, इसको लिखना चाहिए, इसके सोल्यूशन सब कुछ है, तो आप वो वाला टॉपिक लिख लें, ठीक है। और देखें उसका ट्रीटमेंट भी अवेलेबल, ट्रीटमेंट से रिलेटेड भी टॉपिक्स अवेलेबल टाइट वो अवेलेबल है, ठीक है, इन्फॉर्मेशन। इस तरह एक आप टाइटल अपना ढूंढ सकते हैं कि आप किस बारे में Survey Report लिखें, ठीक है। तो ये थी एक टिप कि आप Survey Report किस टाइटल पर लिखें। दूसरी टिप ये हो, दूसरा तरीका, कोई अगर कोई ऐसी कंफ्यूजन जो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछें, ठीक है, मैं आपकी हेल्प करूँगी। और उस पर भी मैं वीडियो बनाकर अपलोड कर दूँगी। अगर को, कोई और कंफ्यूजन हो तो आप कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा, ठीक है। और मुझे लगता है मैंने सारी कंफ्यूजन दूर कर दी है, बहुत ही ईजी है Survey Report बनाना। और students सबसे लास्ट वाली बात, Survey Report सेकंड ईयर में एक्सपेरिमेंटल नोटबुक के साथ Survey Report बनाना भी कंपलसरी होता है। इसके बगैर आपके मार्क्स कट हो जाएंगे प्रैक्टिकल के अंदर, ठीक है। और Survey Report और एक्सपेरिमेंटल नोटबुक आप लोग प्रैक्टिकल एग्जाम में ये दोनों एक साथ लेकर जाते हैं। ओके, तो आज का क्लियर हो गया।